है ना? अंडमान निकोबार में कहाँ बैठा है? अंदर आओ। टूल लगने जगह है, चलो आओ, अंदर आओ। दिख रहा है ना? चलो आओ, अंदर जगह है, अंदर जगह है अभी। अरे यहाँ पे तीन चार टूल लगेगा, आराम से लगेगा यार। हाँ चलो आ जाओ, अंदर आओ, अंदर आओ। आप लोग थोड़ा पेट कमजोर कीजिए तो साइड साइड, हाँ? यहाँ भी लग जाएगा। चलो संजय थोड़ा सा साइड कर लो, आराम से लगेगा यहाँ। हम्म। आ जाओ अजीत, अंदर आ जाओ। और लक्षद्वीप में खाली है जो, हाँ कोई नहीं है वहाँ, वहाँ जाओ तो बैठ जाओ, दिखाई नहीं देता है। लंबा आदमी पीछे बैठेगा, है ना? हाँ कि अब हमको ऊंचा होना पड़ेगा। हाँ अब ठीक है, चलिए अब जोहार कर लेते हैं आप लोग को, है ना। तो पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे कि हमारे देश में कौन-कौन से संगीत के माध्यम हैं, यानी वाद्य यंत्र को हम लोगों ने पढ़ा था। और वाद्य यंत्र में दो चार प्रश्न पूछते हैं। पर्व त्योहार फेस्टिवल्स में हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन पूछा गया है, तो इससे कम प्रश्न है, लेकिन आपके पर्व त्योहार जितने आपके देश के अलग-अलग हिस्सों में मनाए जाते हैं उससे ज़्यादा प्रश्न होते हैं। सबसे ज़्यादा प्रश्न आपका वो जो हमने नृत्य शैली बताया था, जिसमें शास्त्रीय नृत्य और लोक नृत्य दोनों को पढ़ा था, सबसे ज़्यादा प्रश्न उसमें है। उसके बाद दूसरा प्रश्न जो हर एग्जाम के हर शिफ्ट में पूछा गया वह है Festivals of India, कब कब मनाए जाते हैं, किस अवसर पर मनाया जाता है, कौन सा फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, ये आपको जानना चाहिए। ये सब जो विविध ज्ञान है, इस विविध ज्ञान से आपको आगे जाना होगा। अब जैसे ये आपके पास चला गया था, सब सबके पास गया था ना जी, हाँ, तो बताइए तो झिंझनी का एकमात्र भारत का गायक जो ये है, झिंझनी बजाने वाला एकमात्र भारत का जो संगीतकार हैं कौन है?
अब झिंझनी क्या होता है? नहीं पता। भाई ये गया है कि नहीं आप लोग के पास? अच्छा। अब जिसके पास गया तो क्या अगरबत्ती दिखा रहे थे उसका? हाँ? भाई सप्ताह में कम समय मिलेगा हमको भी और आपको भी, थोड़ा तेज चलिए, कम से कम उसको पढ़ते चलिए। जुबिन मेहता का नाम सुना आपने? जुबिन मेहता? हाँ? तो जुबिन मेहता देखिए इसके अंत में लिखा होगा, जुबिन मेहता को दो बार तीन बार पूछा है। जुबिन मेहता देखिए यहाँ पूछा होगा घटम से पहले, है ना? ये देखिए झुंझुनी ये था, हाँ, जुबिन मेहता, इसको दो से तीन बार पूछा। अब शहनाई बजाने वाला एकमात्र भारत की महिला, महिला है क्या? बिस्मिल्लाह खां। हाँ, शहनाई बजाने वाली भारत की एकमात्र महिला कौन? तो यार तुम लोग पढ़ नहीं रहे हो क्या? देख रही है, बागेश्वरी कमर, भारत की एकमात्र महिला जो शहनाई बजाती है। ऐसे शहनाई वादक हमारे यहाँ पर जो है, ये इनका नाम बिस्मिल्लाह खां सर्वे, और इनको बार बार सम्मानित भी किया जा चुका है अलग अलग अवसरों पर, अलग अलग अवसरों पर सम्मानित भी किया जा चुका है। इसलिए आप लोग को जब ये गया है तो केवल आप इसको अंतिम में मोबाइल में ही नहीं रखे, बल्कि इसको उतारते चलिए, उतारते चलिए। इसके प्रश्नों को हम आगे सॉल्व करेंगे, पहले हम फेस्टिवल्स को पढ़ेंगे, उसके बाद आगे सॉल्व करेंगे हम। देखिए अब जो हमारे यहाँ फेस्टिवल्स हैं, ये फेस्टिवल्स जो होंगे, ये फेस्टिवल्स किस अवसर पर कब मनाया जाता है, इसको चलेंगे हम लोग। देखिए भारत के मुख्य प्रमुख त्योहार और उत्सव। अब जितने भी हमारे देश में पर्व त्योहार मनाए जाते हैं, वो सारे पर्व त्योहार चंद्रमास के गति के आधार पर मनाए जाते हैं। चंद्रमास का गति यानी हमारे देश का जो हिंदू कैलेंडर है, हिंदू कैलेंडर चंद्रमा के गति के अनुसार काम करता है और हिंदू कैलेंडर के अनुसार महीनों का नाम अलग-अलग है। तो आपको सभी महीने के नाम और चंद्र गति को समझना होगा, तब जाकर आप इसके पर्व को समझेंगे। हिंदू का पहला महीना कैलेंडर क्या है? चैत्र महीना, ठीक है। अब ये चैत्र महीना, उसके बाद बोलते चलिए तो हमको चैत्र के बाद दिखाई दे रहा है ना वैशाख, उसके बाद ज्येष्ठ, उसके बाद आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पौष, माघ, फागुन। यानी पहला महीना कौन सा हुआ और अंतिम महीना फागुन। तो ये महीने की शुरुआत कैसे होती है? तो हमारे इस महीने की शुरुआत जो होती है चंद्रमा के गति के आधार पर निर्धारित होता है। ये आपका सूर्य है, ये आपका पृथ्वी है और पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा लगातार परिभ्रमण कर रहा है। ठीक है, इसको एक लाइन से हम बनाते हैं। ठीक है, एक लाइन से बनाते हैं। ये आपका सूर्य हो गया, ये आपका अर्थ हो गया और ये आपका मून हो गया। ठीक है, और इसके गति के आधार पर हमारे इस देश में सभी पर्व त्योहार निर्धारित होते हैं, चाहे जितना भी पर्व हो। देखिए, अब यहाँ पर ये पृथ्वी है जो सूर्य के चारों ओर घूम रहा है। ठीक है, इसको हम लोग कह रहे हैं एक वर्ष। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के घूमने की प्रक्रिया को हम लोग वार्षिक गति के रूप में और एक वर्ष के रूप में जानते हैं। यानी 365 दिन घूमता है, तब जाकर वह जहां से घुमा वहां पहुंचता है। इसी प्रकार से चंद्रमा जो पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है, ऐसे उपग्रह बहुत हैं, ठीक है, जो प्राकृतिक उपग्रह है, प्राकृतिक उपग्रह में एकमात्र उपग्रह क्या है? चंद्रमा। ये कहाँ घूम रहा है? ये पृथ्वी के चारों ओर घूम रहा है। ठीक है, ये पृथ्वी के चारों ओर घूम रहा है। कितने दिनों में घूम रहा है? लगभग 29 दिनों में, लगभग 29 दिनों में घूम रहा है। और जब जानते हैं कि यहां पर चंद्रमा में पूरा चमकता हुआ दिखाई देता है, तब आप क्या कहते हैं? पूर्णिमा। जब ऐसी स्थिति रहती है, जब सूर्य की किरणें सीधे चंद्रमा पर पड़ा और चंद्रमा का पूरा परावर्तन पृथ्वी पर आया, तो चंद्रमा हमें पूरा चमकता हुआ दिखाई देता है, उसको कहते हैं पूर्णिमा या फुल मून। इसको अंग्रेजी में कहते हैं फुल मून। ठीक है, और ये यहाँ से यहाँ आने में लगभग पंद्रह दिन का समय लेता है, ठीक है। और जब यहाँ आ जाता है तो यहाँ से हमें कुछ भी दिखाई नहीं देता है, चंद्रमा पूरा अंधकारमय दिखाई देता है यहाँ पर, क्योंकि ये रिफ्लेक्ट होकर यहीं पर रोशनी आ गई तो यहाँ पूरा अंधकार दिखाई देता है। इसको कहते हैं अमावस्या, इसको अमावस्या कहते हैं, ठीक है। ये गति समझिएगा तभी जाकर किसी चीज का जवाब दे पाइएगा। और पूर्णिमा से जब चंद्रमा यहाँ आता है, पूर्णिमा से जब चंद्रमा अमावस्या की ओर बढ़ता है तो चंद्रमा का आकार आपको धीरे धीरे छोटा होता हुआ दिखाई देता है, यानी अंधकार हिस्सा दिखाई देने लगता है। ये थोड़ा सा काला और काला और काला, ये ये काला होता जाता है और ये क्या होता है, पंद्रह दिन के बाद ये पूरा काला हो जाता है। इस पक्ष को क्या कहेंगे? कृष्ण पक्ष, कृष्ण पक्ष। और यहां से यहां आने में पंद्रह दिन उसको लगा, तो पंद्रह दिन का एक पक्ष होता है। जब काला होगा तो क्या कहेंगे? कृष्ण पक्ष। कृष्ण भगवान काले थे, कृष्ण पक्ष कहेंगे, ठीक है। अब जब पूर्णिमा हो जाएगा, सॉरी अमावस्या हो जाएगा, तो धीरे धीरे चंद्रमा का आकार चमकता हुआ दिखाई देगा और यहां से इस तरह से पंद्रह दिनों के बाद ये कहां पहुंचेगा? इस जगह पहुंचेगा। तो ये ये पक्ष क्या कहलाएगा? ये पक्ष कहलाएगा शुक्ल पक्ष। यानी जब उजाला का समय आएगा तब कहलाएगा शुक्ल पक्ष। और ये जो पंद्रह तिथि है, ये पंद्रह दिन है, ये पंद्रह दिन को अलग अलग रूप में जानेंगे। ये कहलाएगा कृष्ण पक्ष का प्रथमा, ये द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दसवीं, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी और अमावस्या। आज क्या है? यहाँ पर एक बड़ा पोढ़ा अष्टमी, यहाँ का एक बड़ा सा पर्व है, यहाँ बंगाल में बहुत बड़ा मनाते हैं। पोढ़ा अष्टमी क्या होता है? घर के जो बड़े होते हैं उसको नए कपड़े दिए जाते हैं। यहाँ का नया पर्व कब मनाते हैं? कब मनाते हैं? आज कौन सा तिथि है? अगहन महीने के शुक्ल पक्ष, कृष्ण पक्ष के एकादशी को मनाया गया। पोढ़ा अष्टमी हर साल इसी तारीख को मनाया जाएगा। आज बंगाली समुदाय में एक बड़ा पर्व है बाबू, ये झारखंड में भी बड़ा पर्व है। जो कुर्मी लोग हैं ये बड़ी पर्व धूमधाम से मनाते हैं और घर का जो सबसे बड़ा होता है उसको बनाया जाता है पोढ़ा अष्टमी, ठीक है। आज ये बनाया गया, ये आपका ये तारीख यहां पर आ गया और यहां से फिर क्या हो जाएगा, एक कृष्ण पक्ष का प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दसवीं, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी और उसके बाद अमावस्या कृष्ण पक्ष में आएगा। और उसके बाद शुक्ल पक्ष में उसी तरह क्या शुरू होगा? प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दसवीं, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी, पूर्णिमा।
ये ऐसा कहलाएगा शुक्ल पक्ष में। जब जब शुक्ल पक्ष बोलेगा तो समझिए कि वह उजाला का दिन आ रहा है। जब कृष्ण पक्ष कहेगा तब अंधेरा का दिन जा रहा है। अब इसी गति के आधार पर आपके देश में जितने भी पर्व हैं मनाए जाते हैं। क्या दुर्गा पूजा का तिथि तय है कि दो अक्टूबर को ही मनाएँगे? क्या आपका दीपावली का तिथि तय है? कब मनाते हैं दीपावली? क्या गणेश पूजा का तिथि तय है? क्या होली का तिथि तय है? कब मनाते हैं? अब जैसे कहें आपको गणेश चतुर्थी किस महीने मनाए जाते हैं? आपसे कहें कि हम, कि आप अपना जो यहाँ झारखंड का जो महापर्व के रूप में मनाते हैं, बैलों का पूजा करते हैं, सोहराई कब मनाया जाता है? पूर्णिमा में। दीपावली कब होता है? किस महीने के अमावस्या? हाँ, कार्तिक महीने के अमावस्या को हम लोग कहते हैं दीपावली। दीपावली, और उसके एक दिन के बाद से आपका सोहराय शुरू होता है। यहाँ भाई फोटा दो दिन के बाद से मनाते हैं, भैया दूज, यानी कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष के दूसरे तिथि को भैया दूज मनाया जाता है। उसी पर गणेश चतुर्थी कब मनाया जाता है? आपका यहाँ का झारखंड का लोक पर्व करम पर्व, कर्मा कब मनाया जाता है? किस महीने मनाया जाता है? हाँ? खाली मेला घूमना है, पर्व का मतलब मेला घूमो, मुर्गा पाड़ा देखो, हब्बा डब्बा खेलो, है ना भाई? कब कब ये होता है? भादो महीने में, भादो महीने में उसको मनाया जाता है। अब दुर्गा पूजा कब मनाया जाता है? शुक्ल पक्ष में या कृष्ण पक्ष में, किस महीने में? यार आप लोग, हाँ हाँ बोलिए बोलिए। शुक्ल पक्ष में, हाँ, किस तिथि को? अरे यार, खाली ड्रेस पहनो, षष्ठी को ये पहनेंगे, सप्तमी को ये पहनेंगे, अष्टमी को ये पहनेंगे, नवमी को ये पहनेंगे और दसवीं को हम लोग, अब नाम शुरू हो गया तो षष्ठी सप्तमी क्यों नाम दिया गया? हाँ, षष्ठी सप्तमी अष्टमी बोलते हैं ना आप, तो क्यों देते हैं नाम? दिन के हिसाब से ये आपका आश्विन महीने के शुक्ल पक्ष के प्रथम दिन से नवरात्र शुरू हो जाता है। उस दिन महालया होता है अमावस्या के दिन, उसका प्रथम से शुरू होता है। और आप बेला घूमने निकलते हैं सप्तमी अष्टमी नवमी दसवीं, दसवीं को विजयादशमी। विजयादशमी मनाते हैं, उसके पाँच दिन के बाद पूर्णिमा होता है, इसको लक्खी पूजा बोलते हैं, इसको काजोगरी लक्खी पूजा कहा जाता है। और पूर्णिमा जैसे हो गया, आश्विन खत्म, कार्तिक आ गया, उसके पंद्रह दिन के बाद अमावस्या होगा, दीपावली होगा। उसके पंद्रह दिन के बाद अमावस्या होगा, दीपावली होगा। कुछ महीने में आश्विन के बाद कौन महीना है? कार्तिक। और उसके बाद छह दिन के बाद छठ होगा। कार्तिक के छह दिन के बाद छठ होगा। छठ मतलब षष्ठी। कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष के षष्ठी को मनाया जाने वाला पर्व षष्ठी। गणेश चतुर्थी यानी क्या हुआ? चतुर्थी का मतलब चार। किस महीने में, किस पक्ष में? नहीं बाबू, भादो महीने के शुक्ल पक्ष के चतुर्थी को गणेश चतुर्थी, भगवान गणेश का जन्म होता है। कृष्ण जन्माष्टमी, जन्माष्टमी, कृष्ण जन्माष्टमी किस महीने मनाया जाता है? हाँ, खाली पीठा बनाना है, खाने का बहाना क्यों मनाया जाता है, कैसे मनाया जाता है? तिथि एकदम तय है। कृष्ण जन्माष्टमी मतलब अमावस्या से पहले का समय होगा। कृष्ण मतलब काला। भादो महीने के अष्टमी तिथि को, कृष्ण पक्ष के अष्टमी तिथि को कृष्ण जन्माष्टमी मनाया जाता है। भगवान कृष्ण के संदर्भ में यह कहा गया कि भगवान कृष्ण ने भादो महीने के कृष्ण पक्ष में अष्टमी को जन्म लिए थे, इसलिए क्या हो गया, वो काले हो गए और क्या नाम पड़ गया? कृष्ण जन्माष्टमी। रामनवमी किस महीने मनाया जाता है? चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष के नवमी तिथि को मनाया जाता है रामनवमी। जो सब कुछ दिया गया तो उसी आधार पर यह पर्व का त्योहार समझ रहे कि कैसे मनाए जा रहे हैं। और हम जो मकर संक्रांति है, इसका तिथि तय है चौदह या पंद्रह। अब कुछ वर्षों के बाद पंद्रह ही होगा और कुछ और एक सौ पचास मैंने पचास साल, पचास साठ साल के बाद वह सोलह तारीख हो जाएगा और बढ़ेगा। किसी महीने चौदह आ रहा है, किसी पंद्रह आ रहा है, किसी चौदह आ रहा है, कहीं पंद्रह आ रहा है, पिछले वर्षों से देख रहे हैं पंद्रह ही आ रहा है। तो ये सौ, ये क्या है कि सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिक्रमण के दौरान जिस तिथि को मकर रेखा पार करता है ये सूर्य, उसको हम लोग मकर संक्रांति के रूप में मनाते हैं। और वह तारीख होता है चौदह तारीख या पंद्रह तारीख, चूंकि तीन सौ पैंसठ दिन में घूम रहा है तो उसी तारीख को पार होगा।
उसी तारीख को पार होगा। ये सूरज भी तो घूम रहा है, सूरज के चारों पृथ्वी तो घूम रहा है। और घूमते घूमते यहाँ पर आपके इस पृथ्वी के ऊपर इस तरह से हमने काल्पनिक रेखाएँ खींची है। बीच के रेखा को कहते हैं विषुवत रेखा, ऊपर साढ़े तेईस डिग्री पर कर्क रेखा, नीचे साढ़े तेईस डिग्री पर मकर रेखा। और ये रेखा को जैसे ही पार करेगा सूरज, वो कहलाएगा मकर संक्रांति। और वो तारीख या चौदह को होगा या पंद्रह को होगा। ये सारे पर्व त्योहार के तरीके हैं। आप अगर कहेंगे चैत्र महीने में एक पर्व का नाम बताइए, रामनवमी, हाँ, बैसाख महीने में एक पर्व का नाम बताइए, नहीं, भोक्ता घुरा, हाँ, भोक्ता घुरा कब बनाता है? ज्येष्ठ और आषाढ़ में जल्दी कोई पर्व नहीं है। सावन में क्या है? इसके पूर्णिमा को रक्षाबंधन, सावन पूर्णिमा को रक्षाबंधन। भादों में क्या है? कृष्ण जन्माष्टमी। भादों में क्या है? कर्मा। आश्विन में क्या है? दुर्गा पूजा। कार्तिक में क्या है? दीपावली। अगहन में कोई पर्व नहीं। पौष में मकर संक्रांति, माघ में माघी पूर्णिमा और बसंत पंचमी, फागुन में फगुआ होली। और फागुन पूर्णिमा को हम लोग होलिका दहन करते हैं और हाँ होली, फगुआ कहते हैं फागुन में होली। तो देखिए अब इसी के आधार पर जितने पर्व हैं तो किस राज्य में कौन सा पर्व मनाया जाता है उसको हम लोग जान लें, उसके बाद फिर आगे चलेंगे। देखिए ये असम को हम बताते हैं असम। ये जो असम देख रहे हैं भारत का पूर्वोत्तर राज्य है और सबसे बड़ा राज्य है जिसकी राजधानी दिसपुर है। दिसपुर जिसकी राजधानी है। और यहाँ जो पर्व मनाया जाता है इसमें बिहू, ये पर्व जो है, और बिहू तीन तरह का होता है, बोहांग बिहू, माघ बिहू, काथी बिहू। ये जो है मार्च अप्रैल में होता है, मार्च अप्रैल में होता है। नए वर्ष के शुरुआत का पर्व है ये। ये असम में नए वर्ष की शुरुआत का पर्व है। माघ बिहू फसल जो पहले फसल बोई जाती है उसके आधार पर क्या जाता है, ये अक्टूबर में होता है, अक्टूबर में होता है। और काथी बिहू ये आपका मकर संक्रांति के समय होता है, यानी जनवरी में होता है, मकर संक्रांति के समय होता है। मीडेम मीफी ये असमी का स्थानीय है। बैसागु वहाँ का बोडो जनजाति के द्वारा मनाया जाने वाला पर्व है। दाहिंग पटकई, बैको, ये ये बार बार पूछा जाता है। अंबुबाची, ये एक बार नहीं, कई बार पूछा गया है। अंबुबाची क्या है? पूर्व का महाकाव्य नहीं, बल्कि पूर्व का महाकुंभ कहा जाता है। का भी गलत लिख दिया है, पूर्व का महाकुंभ है ये। कुंभ क्या है? नदियों के किनारे हर चार वर्ष के अंतराल में लगने वाला मेला, जो हमेशा जनवरी में, यानी कि जब आपका मकर संक्रांति होता है तभी लगता है। कहाँ कहाँ कुंभ लगते हैं? कहाँ कहाँ कुंभ लगते हैं? हरिद्वार, उसके बाद प्रयागराज यानी इलाहाबाद, उसके बाद उज्जैन और उसके बाद नासिक। ये हमारे देश में चार कुंभ लगते हैं, जो तीन वर्ष के अंतराल में होता है और बारहवें वर्ष महाकुंभ लगता है। हरिद्वार किस नदी के किनारे? गंगा नदी के किनारे। प्रयागराज में किस नदी के किनारे? गंगा, यमुना और सरस्वती के संगम पर। यमुना और अदृश्य सरस्वती, ये सरस्वती दिखाई नहीं देती है। ये तीन नदियों का संगम है। उज्जैन में कौन सी नदी बहती है? क्षिप्रा नदी। नासिक में कौन नदी बहती है? गोदावरी नदी। तो ये किस नदी के किनारे लगता है ये दिखाई दिया। ये आपका कहाँ है? ये भारत के मध्य भारत का हिस्सा है। लेकिन पूरब में कहाँ महा, पूरब का महाकुंभ किस पर्व को कहा गया? अंबुबाची को। अंबुबाची क्या है? अंबुबाची क्या है? आपको पता है कि आपके देश के बावन शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ है कामाख्या। कामाख्या एक शक्तिपीठ है जो गुवाहाटी में है। असम का सबसे बड़ा शहर और पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा वहां का हवाई अड्डा। पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कहाँ है? असम गुवाहाटी में। क्या नाम है उसका? उस हवाई अड्डा का क्या नाम है? गोपीनाथ बारदोलोई हवाई अड्डा। उस हवाई अड्डा का नाम है गोपीनाथ बारदोलोई हवाई अड्डा में भी चलेंगे, देश के जितने हवाई अड्डा है सबको याद करना है, है ना। अभी इंटरनेशनल और नेशनल जो जरूरी है, इंटरनेशनल हवाई अड्डा, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, दो तरह के हवाई अड्डा होते हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय और एक घरेलू। घरेलू को बोलते हैं डोमेस्टिक और अंतर्राष्ट्रीय को कहते हैं इंटरनेशनल एयरपोर्ट। जैसे आपके रांची में क्या है? डोमेस्टिक है। डोमेस्टिक मतलब भारत के किसी भी क्षेत्र में जाना आना जाना कर सकते हैं। लेकिन अब अगर इंटरनेशनल होगा तो वहां से हम विश्व के किसी भी देश में आना जाना कर सकते हैं, वो हवाई अड्डा कहलाया। तो देखिए यहाँ पर क्या बोले, कामाख्या मंदिर है। और अंबुबाची यह जो पर्व होता है बरसात के मौसम में, या कहिए कि भादों के महीने में, आषाढ़ के महीने में होता है।
होता क्या है कि वहाँ पर माँ कामाख्या की योनि गिरी हुई है और स्वतः ब्रह्मपुत्र नदी की पानी लाल हो जाती है तीन दिनों के लिए। ये मानना है और देखा भी जाता है। तो ये कहा जाता है, ये माँ कामाख्या का मेंस पीरियड चल रहा है और उसी पर्व को कहा जाता है अंबुबाची। ये प्रश्न पिछले बार पूछा हुआ है। पिछले बार पूछा गया कि कामाख्या के मासिक धर्म के संदर्भ में लगने वाली पर्व का कौन सा कहाँ लगती है? तो ये क्या हो गया? गुवाहाटी में लगती है। क्या किसके लिए? ये अंबुबाची मासिक धर्म की बताने वाला ये पर्व होता है और ये आपका हो गया, इसीलिए इसको कहा जाता है। तो खूब बहुत भीड़ होती है। फिर जॉनबिल मेला, रंगकर मेला, दियोदी मेला, इसको बहुत याद नहीं कीजिएगा। ये बिहू याद कीजिए, बैसागु याद कीजिए, चूँकि बोडो जनजाति के दहिंग पटकई याद कीजिए, अंबुबाची याद कीजिए। ठीक है। गोवा, गोवा की राजधानी पणजी। गोवा भारत का पश्चिमी दिशा का राज्य, समुद्री तटीय राज्य, समुद्र तटीय राज्य, और जिसकी सीमा सबसे कम स्पर्श करती है समुद्र से। राज्यों में कहा जाए तो सबसे कम सीमा स्पर्श करने वाला राज्य गोवा, और केंद्र शासित प्रदेशों में कहा जाए तो कौन सा ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जो समुद्री सीमा से सबसे कम स्पर्श करती है? उसका नाम है पुडुचेरी। उसका नाम है पुडुचेरी, जो सबसे कम सीमा स्पर्श करती है। राज्यों में गोवा, गोवा पहले पुर्तगालियों का अड्डा था, पुर्तगालियों के कब्जे में था। पुर्तगाली उसी क्षेत्र को अपना बसाए थे, वहीं पर अपना सब कुछ वहाँ पर निर्माण करवाया था गोवा को। और भारत का वही एकमात्र क्षेत्र है जो सबसे पहले गुलाम बना और सबसे बाद में आजाद हुआ। सबसे बाद में वह भारत का हिस्सा उन्नीस सौ बासठ में बना। तो गोवा एक माने मिश्रित संस्कृति वाला राज्य है, जहां पर विदेशी संस्कृति ज्यादा हावी है। पुर्तगाल के लोग वहां आकर रहे थे, तो वहां पर जो पर्व होता है वह उसी अनुरूप होता है। सेंट फ्रांसिस जेवियर पर्व, ये कौन थे? ये गोवा के पहले गवर्नर बने थे, जिसको पुर्तगालियों ने बनाकर भेजा था। और यहाँ पर अधिकांश लोग ईसाई धर्म को मानते आ रहे थे, तो ईसाई धर्म को मानने के चलते वहां सेंट फ्रांसिस जेवियर पर्व वहां पर हो गया। बोडरम अंगूर महोत्सव और एक आएगा सिगमो महोत्सव। ये ये सिगमो महोत्सव, ये महोत्सव बहुत महत्वपूर्ण रखता है। ये आप सेंट फ्रांसिस, बोडरम, अंगूर और सिगमो, ये चार को याद रखिए कि गोवा में होता है। ठीक है। गुजरात जो पश्चिम तटीय राज्य है और ये भारत के समुद्री तट से सबसे लंबी तट को स्पर्श करने वाला राज्य है। सबसे ज्यादा स्पर्श करने वाला राज्य गुजरात है, जिसकी राजधानी गांधीनगर है, जिसकी राजधानी गांधीनगर है। ठीक है।
अब यहाँ पर देखिए जो उत्सव है, मोरेला मोरेला उत्सव, माधोपुर मेला, पैराग्लाइडिंग उत्सव, पतंग महोत्सव, रन महोत्सव, खेल महोत्सव। इसमें से <laughs> पतंग महोत्सव जो होता है उसका आयोजन आपके मकर संक्रांति के अवसर पर किया जाता है। वहां पर मकर संक्रांति को हम लोग पतंग उत्सव कहते हैं। और नया साल के उसको, नया साल का पर्व दूसरा होता है, यहाँ नहीं दिया हुआ, वो मिल जाएगा आगे। मोढेरा उत्सव, ये मोढेरा एक जगह है, वहां पर मनाया जाता है। माधोपुर जगह है जहां पर कृष्ण और रुक्मिणी का मेला लगता है, उसके याद में लगता है, ठीक है। फिर देखिए उसी जगह पर उत्तरायण मेला लगता है, श्यामला श्यामलाल जी मेला लगता है और बीच फेस्टिवल यानी कि समुद्र तटीय फेस्टिवल। ये इसको नहीं पूछा जाता है क्योंकि जितने भी समुद्र तटीय है वहां बीच फेस्टिवल किसी ना किसी रूप में होता है। अब यहां पर देखिएगा हरियाणा में, हरियाणा में आपका गणगौर सूरज कुंड, ये दो आप याद रखिएगा। गणगौर महिलाओं के द्वारा आयोजित किया जाने वाला मेला है और सूरज कुंड ये भगवान सूरज को समर्पित करने वाला वहां का बहुत बड़ा मेला है। हिमाचल में हालड़ा, साजो, उसके बाद उसके बाद उसके बाद माहा, ये तीन पर्व को याद रखिए कम से कम इसको, जो बहुत जरूरी है, है ना। ये हर, हर राज्य का कौन कहां मिलता है। झारखंड में सरहुल, हाँ, मुंडा उरांव तथा हो जनजातियों, और उसको मुंडा क्या कहते हैं? सरहुल। संथाल क्या कहते हैं? बाहा। संथाल इसको कहेंगे बाहा। यही सरहुल है और यही बाहा है, ठीक है। भगता परब बैसाख में, फगुआ होली, चांडी परब वही घुरा भोक्ता घुरा, सोहराय कार्तिक में, टूसू पूष में, हाल पुनिया, हाल पुनिया नहीं पता है, झारखंड के हो ना यार। जिस दिन आप पहला दिन आप हल चलाने के लिए ले जाते हो मकर में, हाल पुनिया, जिस दिन पहला दिन हल चलाया जाता है मकर में, और जिस दिन पहला धान लगाते हैं, जिस दिन पहला लगाते धान बुनी, वो क्या कहलाता है? धान बुनी। क्या है? हाल पुनिया, मुंडा मेला, धान बुनी, जीतिया। मुंडा मेला ये आपका मंडा था, वो मुंडा हो गया है, है ना। मंडा मेला ये कोल्हान संथाल परगना में मनाया जाने वाला मेला है, ठीक है। कर्नाटक में हम्पी, ये 27 से 29 जनवरी को हर साल मनाया जाने वाला उत्सव है। हम्पी अभी चर्चा में क्यों है बाबू? हम्पी अभी चर्चा में क्यों है?
कर्नाटक में तो है, लेकिन चर्चा में क्यों है? विश्व धरोहर में रखा है। भारत के कितने नंबर कि, कितने कितने रुपए के मूल्य के नोट में हम्पी का चित्र दिया हुआ है? हाँ? पचास में। तो कोणार्क किसमें है? भारत के कितने रुपए के मूल्य में हम्पी का चित्र दिया है? दस रुपए में। हाँ? दस में कोणार्क मंदिर है, बीस में, सौ में रानी का बाब, दो सौ में पूरा का पूरा आपका क्वेश्चन सब पूछा है उसमें। और पिछले क्वेश्चन को देखिए तो सब लाइन से पूछा है कि इस बार दस का पूछा तो अगले शिफ्ट में बीस का पूछा, फिर उसका पचास का पूछा, सौ का पूछा, दो सौ का पूछा, पांच सौ का पूछा और दो हजार का भी पूछा। दो हजार में क्या था? मंगलयान। पांच सौ में क्या है? लाल किला। तो हर मुद्रा में तो हम्पी क्यों चर्चा में है अभी? विश्व धरोहर सूची में तो शामिल हुआ ही, लेकिन अभी हम्पी यानी हम्पी विश्व धरोहर सूची में शामिल हुआ। और विजयनगर साम्राज्य, ये उस समय के समय का बात है, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी और उस समय हमारे पूरे भारत में इस्लाम धर्म का वर्चस्व था। एकमात्र हिंदू धर्म का शासन चला जो कहलाया विजयनगर साम्राज्य। हम्पी का मतलब ही विजय होता है और ये विजय उत्सव के रूप में हर साल 27 से 29 जनवरी को मनाया जाने वाला उत्सव है और कर्नाटक का सबसे बड़ा उत्सव होता है ये, ठीक है, इसलिए इसको याद रखिएगा। पड्डा पट्टाडाकल, एक कवाला, करगा, कैलपेत, उगादी। उगादी को याद रखिएगा। उगादी, ये उगादी आपका जो होता है वह जनवरी के महीने में ही आयोजित होने वाला नए पर्व, नए फसल के आने का उत्सव है। केरल में विशु, ओनम, ओनम, ओनम इनका दस दिन का पर्व होता है। विशु इनका नए साल का पर्व होता है और पहला दिन अथम कहलाता है, दसवां दिन थिरुवोनम कहलाता है, ठीक है। त्रिशूर पूरम ये मंदिरों का उत्सव है जो सबसे बड़ा मंदिर उत्सव के रूप में त्रिशूर पूरम को मनाया जाता है। नाव का दौड़, नाव दौड़ पुन्नमदा झील पर ये बोट रेस केवल और केवल ये आपका केरल में ही होता है, ठीक है, ये इतना दूर याद रखिएगा। मध्य प्रदेश में गणगौर, मड़ई और हरीरी, ये तीन ऐसा पर्व है जो वहां का सबसे लोकप्रिय पर्व है। महाराष्ट्र में काला घोड़ा काला उत्सव लिखाए थे, क्या बताए थे इसके संदर्भ में? भारत का सबसे बड़ा स्ट्रीट महोत्सव, काला घोड़ा काला उत्सव ये बताए थे। फिर गुड़ी पड़वा, ये क्या है?
ये नए वर्ष का पर्व है वहाँ का। वहाँ नए वर्ष का पर्व गुड़ी पड़वा कहते हैं, ठीक है। एलिफेंटा महोत्सव महाराष्ट्र में, गणेश चतुर्थी या उसको शुरू किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने। हिंदुओं को एकजुट करने के लिए, हिंदू में राष्ट्रवाद की भावना जगाने के लिए बाल गंगाधर तिलक ने चतुर्थी उत्सव का शुरुआत किया था, जो महाराष्ट्र में दस दिनों का पर्व होता है, ठीक है। और कोजागरी पूजा, वही लक्खी पूजा जिसको कहते हैं हम लोग, जिसको लक्खी पूजा कहते हैं, यानी ये किस महीने में? आश्विन महीने के पूर्णिमा को, है ना। मणिपुर में आओ सांग, इसको डोल यात्रा जो हम लोग बंगाल में मनाते हैं। लाई हरोबा, है ना, ये लाई हरोबा जो है ये भगवान को प्रसन्न करने के लिए कृषि देवता प्रकृति के भगवान को ये कहता है। चेरी ब्लॉसम, इसको याद कर लीजिएगा, चेरी ब्लॉसम दो बार तीन बार पूछा है, ठीक है। चेरी ब्लॉसम क्या है? एक फूल का नाम है और उसके खिलने पर और उसके पूजा करने के लिए चेरी ब्लॉसम पर्व मनाया जाता है। मेघालय का बांग्ला, इसको बार बार पूछ रहा है। नोंगक्रेम, इसको भी पूछ रहा है। स्ट्रॉबेरी कहाँ? स्ट्रॉबेरी मेघालय में। स्ट्रॉबेरी एक फल है और उसके नाम पर मनाया जाता है। मिजोरम में जितना भी कूट नजर आएगा, चाहे वह चापचर कूट हो, मीम कूट हो, थाल फवांग कूट हो, ये कहाँ होगा? मिजोरम में। हॉर्नबिल ये त्रिपुरा और नागालैंड में एक समान मनाया जाने वाला जाती है। मुआसु एओ जनजाति के द्वारा। उड़ीसा में छऊ। धानु यात्रा दुनिया का सबसे बड़ा खुला रंगमंच, दुनिया का सबसे बड़ा राजा पर्व ये बलि यात्रा, कोणार्क महोत्सव, नुआखाई ये। और ये जो दिख रहे ना, ये थोड़ा गलत लिखा हुआ है, ये है रजो संक्रांति। रजो संक्रांति ये कहाँ मनाया जाता है? उड़ीसा में। जब किसी भी बेटी का पहली बार रजस्वला की शुरुआत होती है, मेंस की शुरुआत होती है, तो जननी बनने की क्षमता जब शुरू हो जाती है तो यहाँ भी मनाते हैं लोग। उस दिन उस बिटिया को एक दुल्हन की तरह सजाई जाती है, देवी की तरह सजाई जाती है और उसकी पूजा अर्चना की जाती है और यहाँ का बहुत बड़ा महापर्व के रूप में मनाया जाता है। वो रजो संक्रांति कहलाता है, ठीक है। ये हुआ। पंजाब में बैसाखी, गुरु पर्व और लोहड़ी, फसल कटाई पर मनाया जाने वाला पर्व लोहड़ी, ठीक है। गणगौर राजस्थान में देखे, मध्य प्रदेश में देखे, हरियाणा में देखे, गणगौर पुष्कर मेला, ये आपका क्या है?
पुष्कर मेला क्या है? सबसे बड़ा, सबसे बड़ा पशु मेला सोनपुर मेला है। विश्व का सबसे बड़ा पशु मेला सोनपुर मेला है, जो बिहार में लगता है। हाँ, अभी भी होता है। पहले तो दूल्हा भी बिकता था वहां, है ना। अरे हंस रहे, सही कह रहे हैं, वहां दूल्हा दुल्हन बिकता था यार। हाँ, कि हाँ नहीं सुने हो? सुने है ना? नहीं सुनी है। वहां दूल्हा बिकता था, दुल्हन बिकती थी। ये तो रियली मैं जब 2003-4 में घूमने गया था और रहता था पटना में और चला गया घूमने, उस समय वन विभाग के द्वारा या पर्यावरण विभाग के द्वारा इतनी रोक नहीं थी। हम दुल्हन खरीदने नहीं गए थे, ठीक है ना, ठीक, ठीक है। तो इतनी भीड़ भाड़ वहां, इतनी भीड़ भाड़ थी कि वहां पर इस तरह प्रतिबंध नहीं थे। घोड़ा हाथी से लेकर सभी छोटे और बड़े पशु बिकते थे और दुल्हा दुल्हन भी बिकती थी, ठीक है। वो ऐसा मेला था, विश्व का सबसे बड़ा पशु मेला है वो। और वो दीपावली के बाद एक महीने तक चलता था। उस मेला को हरिहर क्षेत्र का मेला भी कहा जाता है, हरिहर क्षेत्र का मेला। अब चूंकि वन विभाग ने या कहिए पर्यावरण विभाग ने रोक लगा दी है, इसलिए हाथी घोड़ा नहीं बिकते हैं अब। अब वहां बैल गाय यही सब, भैंस यही सब बिकते हुए दिखाई देंगे। और अब थिएटर का जमाना शुरू हो गया है, अब थिएटर का डांस खूब होता है वहां, ठीक है। अब आपके जरूरत की हर चीज मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये पुष्कर मेला ऊंट का मेला है, ऊंट का मेला। पुष्कर कहाँ है? राजस्थान में एक जगह है। और भारत में एकमात्र ब्रह्मा का मंदिर, भगवान ब्रह्मा का मंदिर कहाँ है? पुष्कर में। ब्रह्मा का एकमात्र मंदिर कहाँ? पुष्कर में। और वहीं पर एक ऊंट का मेला लगता है, पुष्कर मेला। चंद्रभागा उत्सव, ये भी एक ये उत्सव है जो विशेष अवसर पर किया जाता है। मरु उत्सव, ये आपका मरु उत्सव कहाँ मनाया जाएगा कि आपके इसी राजस्थान में ही एकमात्र मरुस्थल है, थार, और इसीलिए वहां पर मरु उत्सव मनाया जाता है। लोसुंग, लोसर और सागा दावा नॉर्थ ईस्ट का हमेशा पूछता है क्योंकि लोग उससे बहुत अपरिचित हैं। नॉर्थ ईस्ट भारत का एक ऐसा हिस्सा है कि वहां की संस्कृति से कई लोग अपरिचित हैं। इसमें लोसुंग, लोसर और सागा दावा। सागा दावा बौद्ध धर्म के द्वारा मनाया जाने वाला पर्व है, बौद्ध वहां के बौद्धों के द्वारा मनाया जाना। पोंगल, अब पोंगल क्या है? तमिलनाडु का पर्व है जिसको हम चार दिन का पर्व मनाते हैं। भेंगी पोंगल, सूरज पोंगल, मट्टू पोंगल, कन्या पोंगल। ये आपका पोंगल पर्व जो होता है वह मकर संक्रांति के अवसर पर मनाया जाता है। जल्लीकट्टू ये सबसे विवादित मेला उत्सव था, जहां पर पशुओं को ललाया जाता था, पशुओं को दौड़ाया जाता था। आप सोहराय में पशु को बांध कर मजा लेते हैं, वो लोग खोल के मजा लेते थे, है ना, वो लोग खोल के मजा लेते थे। और उस जल्लीकट्टू में हर वर्ष कई लोगों की जान जाती थी, जिसके चलते सुप्रीम कोर्ट ने लो रोक लगा दिया था और उस पर वहां पर संस्कृति के आधार पर फिर से लागू कर दिया गया है। उस पर रोक लगा दी गई थी कि अब एक सांड को खोल दिया गया और सांड को खोल के उसको भड़काया गया, चारों तरफ भीड़ लगी है, वो कभी इसको मार रहा है कभी उसको मार रहा है और वो, वो लोग मजा ले रहे हैं, ठीक है, और लोग मजा ले रहे हैं, उसको देखने जाते हैं, ठीक है, उसको देखने जाते हैं। ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा, इसने रोक लगा दिया था, लेकिन फिर से वहां की संस्कृति का हिस्सा बताते हुए कहा गया कि आप पूर्ण सुरक्षित तरीके से घेरे के अंदर उसको दौड़ाइए, न कि खुले में। तब जाकर उसको अनुमति दी गई। अगर झारखंड में बोले कि मुर्गा पाला नहीं होगा तो आप लोग क्या कीजिएगा? हाँ, ये भी पशु हत्या है कि नहीं है? मेला ही नहीं होगा। हाँ, तो मुर्गा पाड़ा पर रोक लग सकता है क्या झारखंड में? नहीं लगा। तो वहां पर जल्लीकट्टू ऐसा ही है, ठीक है, जल्लीकट्टू ये आपका वहां। तो ये दो पर्व, पोंगल और जल्लीकट्टू। पोंगल कितने दिन का उत्सव? चार दिन का, चार दिन का उत्सव। त्रिपुरा में खर्ची पूजा उत्सव, गरिया पूजा उत्सव और होजगिरी, ये तीन नाम याद रखिए, ठीक है। अब हॉर्नबिल, उसके बाद चेरी ब्लॉसम, उसके बाद संतरा उत्सव, और एक तो बताया आपको क्या फल था? स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी कहाँ? चेरी ब्लॉसम कहाँ? संतरा उत्सव कहाँ? त्रिपुरा। तो अभी आप जो यहां देखें, देखिए यहां पर क्या देखें, कहां गया स्ट्रॉबेरी, हॉर्नबिल तो यहां था, ये है strawberry Meghalaya, cherry blossom Manipur, Manipur में चेरी ब्लॉसम, मेघालय में स्ट्रॉबेरी, संतरा त्रिपुरा में, संतरा त्रिपुरा में, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश में देखिए क्या बोल रहा है, कुंभ महोत्सव। कुंभ कहां कहां लगता है? प्रयागराज, हरिद्वार, उज्जैन, नासिक।
कजली महोत्सव, श्रावणी मेला वहां महत्वपूर्ण नहीं है। काली नौचंदी, नौचंदी महोत्सव, बटेश्वर ढाई घाट, शाकुंभरी देवी महोत्सव। इसमें सबसे प्रमुख क्या है? कुंभ, कुंभ महोत्सव। ये श्रावणी मेला तो सब जगह लगता है, लेकिन सबसे प्रमुख श्रावणी मेला झारखंड का है। झारखंड का श्रावणी मेला जो देवघर में लगता है, यह एशिया का सबसे बड़ा मेला है। ये एशिया का सबसे बड़ा मेला है जो श्रावण के महीने में एक महीने तक लगता है। वो जो शुरू होता है श्रावण के प्रथम तिथि से पूर्णिमा तक, और उसमें लोग देवघर जाते हैं और देवघर में बैद्यनाथ धाम की यात्रा करते हैं और वहां भगवान शिव को, भोलेनाथ की पूजा करते हैं। कांवर यात्रा, उसको श्रावणी मेला कहा जाता है, जो झारखंड का सबसे बड़ा मेला है। ठीक है। उत्तराखंड में फूलदेई, इसमें एक लड़कियों के द्वारा मनाया जाता है, और हरेला, फूलदेई और हरेला को याद रखिए। फूलदेई में लड़कियां अपने आसपास खिले हुए फूलों को तोड़कर सजाती है और सजाकर फिर उसे पूजा के रूप में ले जाती है, उसको फूलदेई कहते हैं। ये क्या? नोबो बोरसो यानी चौदह अप्रैल, चौदह अप्रैल बंगाल का नवो वर्षो यानी पहला पोइला वैशाख, तो नवो वर्षो यानी पहला वैशाख उनका हो गया। दुर्गा पूजा, जगधात्री पूजा, डोल डोल उत्सव, गंगा सागर उत्सव, पोइला वैशाख, तिस्ता चाय महोत्सव, ये आपका सब महत्वपूर्ण है, ये सब महत्वपूर्ण है। अब देखिए, जैसे आपका गंगा सागर महोत्सव, अब आपसे यह पूछा गया था इसमें कि मकर संक्रांति के अवसर पर पश्चिम बंगाल पर लगने वाला मेला क्या है? मकर संक्रांति के अवसर पर पश्चिम बंगाल में लगने वाला मेला क्या है? वह है आपका गंगा सागर। गंगा सागर एक द्वीप है। जब गंगा नदी आकर सागर में मिलती है और वह गंगा नदी जब प्रवाहित हो रही है तो फरक्का एक जगह है, फरक्का से वह नदी दो धाराओं में बट जाती है। एक धारा चल जाती है पश्चिम बंगाल, जो हुगली नदी के नाम से आई, और एक धारा चल जाती है बांग्लादेश, जो पद्मा नदी के नाम से जानती है। तो हुगली नदी जब समुद्र में गिरती है, वहां तो इनके द्वारा बहा कर लाए गए कचड़ों से एक टापू बन गया है और उसका नाम है गंगा सागर। और वो हमारे भारत का सबसे नया टापू है, सबसे नया द्वीप है, उसका नाम है न्यू मूर द्वीप। न्यू मूर द्वीप सबसे नया द्वीप है। ठीक है, ये सारे प्रश्न आपके स्टेटिक जीएस के प्रश्न हैं। ठीक है, ये आपका हुआ। तो गंगा सागर कब मनाए जाते हैं? मकर संक्रांति के अवसर पर। अब केंद्र शासित प्रदेशों के संदर्भ में जाने, अंडमान निकोबार में मरियम्मम खर याद रखिएगा, चंडीगढ़ में रोज महोत्सव, कैक्टस महोत्सव, गुलदाउदी महोत्सव। ठीक है, यानी पौधों के और फूलों के नाम पर जितना भी उत्सव है वो कहाँ है? चंडीगढ़ में। दादर और नगर हवेली में दिवासोल और तरपा महोत्सव।
लास्ट में ये है, दिल्ली में ड्रोन महोत्सव, हैप्पीनेस उत्सव, कोई काम ही नहीं है है ना। लद्दाख में लोसर को आप घुमा कर रखिए, लोसर सकदावा, ये दो नाम याद रखिए। जम्मू कश्मीर में हेमिस ट्यूलिप और डोस्मोचे, ये तीन नाम को याद रखिएगा। पौंडीचेरी में पोंगल, फ्रेंच फ़ूड उत्सव, ये पौंडीचेरी फ्रेंच का इसलिए दिया गया क्योंकि पुडुचेरी या पौंडीचेरी पहले फ्रांस का नगर था, फ्रांस के अधीन में था। अब हाँ सिक्किम में भी मनाया जाता है, दोनों नहीं देगा, ठीक है। अब देखिए, अब किस किस राज्य में नया साल को किस रूप में मनाया जाता है? अब राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, यहाँ उगादी के रूप में नौ वर्ष मनाए जाते हैं, उगादी। महाराष्ट्र में क्या बताए थे? गुड़ी पड़वा। पंजाब में क्या है? बैसाखी। तमिलनाडु में पुथंडू। असम में बोहाग बिहू, बताया ना तीन बिहू होता है, बोहाग बिहू। पश्चिम बंगाल में पोइला वैशाख, गुजरात में बेस्टू बरस, केरल में विशु, वहाँ लिखा है। सिक्किम में लोसुंग, कश्मीर में नवरेह, उड़ीसा में पाना संक्रांति। अब देखिए यहाँ पर जितने भी आपको नया साल दिखाई दे रहा सब अप्रैल मई, मार्च अप्रैल के बीच का ही है। देखिए ये क्या है? मार्च अप्रैल, चैत्र माह का पहला दिन, मतलब चैत्र महीना मतलब क्या हो गया? मार्च, मार्च अप्रैल। फिर क्या देखिए बैसाखी क्या है? बैसाखी तेरह अप्रैल, तमिलनाडु में क्या चौदह अप्रैल, बोहाग बिशु का अप्रैल, सब कहां दिखाई दे रहा है? केवल और केवल गुजरात में उनका पहला बरस दीपावली के अगले दिन से शुरू होता है। दीपावली के अगले, बेस्ट दीपावली के अगले दिन, देख रहे ना, यानी कि यह कार्तिक महीने के अमावस्या के बाद शुक्ल पक्ष कार्तिक महीने के पहले शुक्ल पक्ष से बेस्टू बरस, यानी अच्छी बरस, नौ बरस के रूप में बेस्टू बरस मनाया जाता है। यह गुजरात का नौ वर्ष है। उड़ीसा में पाना संक्रांति होता है। अब देखिए महाशिवरात्रि कब मनाया जाता है? फागुन महीने के कृष्ण पक्ष के चतुर्दशी को। होली कब मनाया जाता है? फागुन मास के पूर्णिमा को। दीपावली कब मनाया जाता है? कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को। रामनवमी कब मनाया जाता है? चैत्र नवरात्रि का अंतिम दिन। गणेश चतुर्थी कब मनाया जाता है? भादों के शुक्ल चतुर्थी को। अब हम कुछ क्वेश्चन आप पर इस पर चलेंगे और तब जाएंगे भारत के मंदिरों पर, है ना। पहले इस पर हम कुछ क्वेश्चन बनाएंगे और तब जाएंगे भारत के मंदिरों पर, और मंदिर भी आज पढ़ा के खत्म करेंगे। ज्यादा नहीं, आपको क्वेश्चन में हम 10 से 12 क्वेश्चन करेंगे और उसमें से आपको क्वेश्चन हम भेज देंगे। ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन आपका होगा। एक्सपोर्ट पीडीएफ, ये तो चला गया ना आपके पास, ये तो गया हुआ है ना जी।
ये गया हुआ, छोड़ दीजिए इसको। अब यहाँ से हम लोग जो पढ़े हैं उसी पर हम क्वेश्चन चलेंगे। अब हमको ये बताइएगा आप, ये आपके पास चल जाएगा, लेकिन उससे पहले आपको ये बताना होगा, बुद्ध पूर्णिमा जो गौतम बुद्ध के भक्तों द्वारा मनाई जाती है को निम्नलिखित में से किस राज्य में सागा दावा के नाम से जाना जाता है? सिक्किम। ये सिक्किम सही है? हाँ, ये सिक्किम। देखिए, अब बुद्ध के संदर्भ में जो भी प्रश्न आए, अब बुद्ध पूर्णिमा कब मनाया जाता है? बुद्ध पूर्णिमा कब मनाया जाता है? बोलते कि अब अगर आपको बोलते हैं कि सागा दावा किस महीने मनाए जाते हैं, इसी क्वेश्चन को घुमा के पूछा गया। गुरु पूर्णिमा किसको कहा गया? बुद्ध पूर्णिमा किसको कहा गया? अजीत बाबू कहाँ है? है। हम्म? गुरु पूर्णिमा तो अभी पार हुआ, गुरु नानक की जयंती को गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है और वो कार्तिक महीने के पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा कहा जाता है। और बुद्ध पूर्णिमा क्यों? हाँ, गौतम बुद्ध कौन थे? गौतम बुद्ध कौन थे? गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक, बौद्ध धर्म के संस्थापक, यानी इस धर्म का प्रतिपादक हुए गौतम बुद्ध।
इनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था। बाकी नाम अभी पूरा कहानी नहीं। ठीक है, जन्म इनका लुम्बनी में हुआ था। लुम्बनी कहाँ है? नेपाल की तराई में। नेपाल की तराई में लुम्बिनी है। ठीक है ठीक है। इसके बाद इनको ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई? ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई? बोध गया में। इन्होंने पहला उपदेश कहाँ दिया? ये सारनाथ कहाँ है? ये सारनाथ कहाँ है? इनकी मृत्यु कहाँ हुई? ये कहाँ है? ये कहाँ है? जब ज्ञान प्राप्ति हुई उनको बोध गया में, उसको कहा गया बुद्धत्व की प्राप्ति। और ये आपका बिहार के गया जिला में है। ठीक है। जब पहला उपदेश दिया उन्होंने, उसको कहा गया धर्म चक्र प्रवर्तन। और ये आपका उत्तर प्रदेश में है। इलाहाबाद और मुगल सराय के बीच ये जगह है सारनाथ। और मृत्यु कहाँ हुई? कुशीनगर। ये भी उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में है। उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड की, बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा पर है, यानी पूर्वी उत्तर प्रदेश में मृत्यु। और इनकी मृत्यु को कहा गया महापरिनिर्वाण। ये जितनी घटनाएँ आप देख रहे हैं, ये सभी घटनाएँ बैसाख महीने के पूर्णिमा को हुआ था। उनका जन्म भी पूर्णिमा के दिन हुआ, उनकी ज्ञान प्राप्ति भी पूर्णिमा के दिन हुआ, वो पहला उपदेश भी पूर्णिमा के दिन दिए, उनकी मृत्यु भी पूर्णिमा के दिन हुआ। इसीलिए इस पर्व को हम कहें क्या, उस पूर्णिमा को क्या करें? बुद्ध पूर्णिमा। और बैसाख के पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। अब इसी को अगर बदल के पूछ देगा तो आप पीछे हो जाएँगे। तो बैसाख के पूर्णिमा को हम लोग बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जानते हैं और ये पर्व आपका सिक्किम में सागा दावा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आंध्र प्रदेश का एक पर्व बनाइए, बताइए। आंध्र प्रदेश का इतना पर्व बताइए, एक पर्व बताइए। असम का एक पर्व बताइए। और?
अंबुबाची। हाँ। महाराष्ट्र का एक तो पर्व बताइए। लावणी पर्व है या नृत्य है? गणेश चतुर्थी, तिलक महोत्सव, काला घोड़ा महोत्सव, ये कहाँ का? आंध्र प्रदेश का। हम्म। नहीं, हमको भी नहीं पता। परीक्षा हमको देना कि आपको देना है जी? तो पता किसको होना चाहिए? तो आज भर छुट्टी दे रहे हैं, ये आपको मौका दे रहे हैं हम कि आपको ये मौका इसलिए दिया जा रहा है कि आपके कॉपी में जब गया तो उसको पढ़ें, तब जाकर ना सॉल्व कर पाएँगे। हाँ ठीक है। और अब बिना देखे आपको सॉल्व करना है, वहाँ भी जब वहाँ जाएँगे तो वहाँ पर आपको बिना देखे सॉल्व करना है। ये हम आपको लगभग साठ क्वेश्चन भेजेंगे अभी। इस साठ क्वेश्चन में आपको बिना देखे जवाब देना है और उसके बाद मिलाइए कि हमने कितना सही किया है। हमें उत्तर भारत के लोग किस त्योहार पर देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश की एक साथ पूजा करते हैं? क्या होगा बाबू? भाई गणेश लक्ष्मी का मूर्ति कब बिकता है, ये देखा कि नहीं बाज़ार में? दिवाली में। गणेश और लक्ष्मी की मूर्ति कब बिकती है? लक्ष्मी पूजा किसको बोलता है? दिवाली को। तो ये उत्तर होगा दिवाली। होली कब होता है? फागुन पूर्णिमा को, होलिका दहन। और अगले दिन से जो हम लोग धूल और रंग खेलते हैं वो चैत्र महीना का प्रथम तिथि होता है। दशहरा कब होता है? अरे बताए, दशहरा किस महीने में? कार्तिक में। वाह। हाँ? दशहरा दुर्गा पूजा, दशहरा को ही दुर्गा पूजा कहा जाता है। आश्विन महीने के शुक्ल पक्ष को प्रथम से लेकर दसवीं तक। जन्माष्टमी किस महीने होता है? सब बताए हैं अभी। भादो, कृष्ण पक्ष के अष्टमी को। हाँ ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन, ये देखो, ये भी आया, देखो सब, देखो यार वहाँ जितना लिखा हुआ ना सब आपका यहाँ पूछा गया है। लीजिए, त्रिशूर पूरम उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? जो आपको बताए थे, वहाँ का मंदिरों का बहुत बड़ा उत्सव है ये। केरल में? केरल में त्रिशूर पूरम, केरल में। अब आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक का एक पर्व बताइए हमको। जब ऐसे बनाना शुरू कीजिएगा ना, आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा आपका। तमिलनाडु में जल्लीकट्टू, पोंगल, फिर कर्नाटक में हम्पी, आंध्र प्रदेश में फिर ब्रेक वहीं जाकर लग गया, फिर ब्रेक वहीं जाकर लगा हुआ है। देखते हैं आगे फिर मिलेगा कहाँ ब्रेक आपका खत्म होता है। ठीक है, ये देखिए, तिरुवाती करली त्योहार मुख्य में किस राज्य में मनाया जाता है? ओडिशा, असम, पंजाब, केरल। एक नृत्य शैली के रूप में मनाया जाने वाला पर्व है, एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का पर्व है जो केरल में मनाया जाता है। उड़ीसा का दो पर्व का नाम बताइए। नृत्य नहीं पूछ रहे हैं, उत्सव पूछ रहे हैं। नुआखाई, रजो संक्रांति, उसके बाद पूरी रथ यात्रा, रथ यात्रा, ये सब क्या है? उड़ीसा का। असम का बताइए। बिहू, खाली एक ही ठो, अंबुबाची, बिहू, ठीक है। पंजाब का बताइए, पंजाब का बताइए। हाँ, लोहड़ी, लोहड़ी, और और एक ठो बताइए, बैसाखी। नया वर्ष को क्या मनाए थे? बैसाखी, ठीक है। फिर नया आइए, ये नए क्वेश्चन में आइए। सबको दिख रहा है ना? निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार अगस्त सितंबर में फसल की कटाई के मौसम को मनाया जाता है? मकर संक्रांति लिखा हुआ, अगर से आना, लोहड़ी, अरे यार, छाटना तो शुरू करो तुम लोग। बैसाखी कब अप्रैल में? लोहड़ी कब जनवरी में? मकर संक्रांति कब जनवरी में? बचा क्या? कहा? केरल में। तो वहाँ पर आ जाता उत्तर। जब तीन तो दिया है तो ये आपका उत्तर आ जाएगा। और ये सब इतना आसान आसान क्वेश्चन आपको जीडी में बुलाता है कि भाई तुमको अगर देश का सेना बनना है तो आप देश के विषय में जानिए कि देश में कहाँ कहाँ क्या होता है। ड्यूटी आपको यहीं पर करना होगा। ठीक है? सेकेर नहीं, नागालैंड का एक प्रमुख त्योहार है। यह एक देश दिवसीय उत्सव है जो शुद्धि और पवित्रता का प्रतीक है। हम्म? ढेला मार दिया। है? हाँ? ये पिछले साल का प्रश्न जितना है पिछले साल का प्रश्न है। एक एक करके छांटना, उसको एक साथ कलेक्ट करना एक बड़ा चुनौती है। ये क्या है? ये सब क्या उत्सव को एक जगह दे रहे हैं? अब ये कितना है? ये 10 से 15 दिन का उत्सव है जो वहाँ पर नागालैंड में शुद्धि और पवित्रता का प्रतीक के रूप में मनाया जाने वाला उत्सव होता है। लगातार 10 से 15 दिन चलता है। किसी एरिया में 10 दिन खत्म हुआ, कहीं पर 15 दिन हुआ। और ये आपका कहलाया सेकेर नई। सेकेर नई अप्रैल मई में मनाया जाता है। प्रसिद्ध लोसोंग उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? अभी तुरंत पढ़ाए हैं। थोड़ा सा नाम इधर से उधर हो जाए। सिक्किम। हमको पूछ रही कि बता रही है? आंसर बताए। कहा? सिक्किम में। राजस्थान का एक तो पर्व बताइए और मणिपुर का एक तो पर्व बताइए। आपको कहाँ भूल हो रहा है बार बार? North east. तो आपसे गलती कहाँ बार बार होगी? North east. नॉर्थ ईस्ट का सभी पर्व को याद करके चलिए। नॉर्थ ईस्ट में जितने भी पर्व हैं सबको याद करके चलिए आप। देखिए, और आगे एक दो ठो बताकर हम आगे चल रहे हैं, ठीक है। ये आगे चल रहे फुलदेई, ये भी देखिए आपको थोड़ा देर पहले बताया। हाँ, उत्तराखंड बताया कि लड़कियाँ नए फूलों को तोड़कर पूजा करती है। ये फुलदेई कहाँ हो जाएगा? उत्तराखंड। चलो मेघालय का पर्व बताओ तो यार, अभी अभी तुरंत लिखे थे, कौन सा पर्व अभी तुरंत बताए हैं।
इससे पहले जो मेघालय का पूछा गया था क्वेश्चन, इससे पहले मेघालय का क्वेश्चन पूछा गया, नागालैंड पूछा था, नागालैंड पूछा था, ठीक है। स्ट्रॉबेरी आंध्र प्रदेश फिर आया। गुजरात का बताइए, दो पर्व बताइए गुजरात का। पतंग, नया साल को क्या कहते? बेस्टू पर्व। हाँ ये दो चीज वहां का। फिर आंध्र प्रदेश छोड़ रहे हैं, फिर आया, चलो अब कहाँ जाएगा, बोलता है अब कहाँ जाएगा, तुम कहाँ बच के जाएगा हमसे। हाँ हाँ। अब यह आया, निम्नलिखित में से किस राज्य में मकर संक्रांति को पेड्डा पाडुंगा के रूप में मनाया जाता है? बता देते तो अभी उत्तर आप बता देते। यह है आंध्र प्रदेश, ठीक है। उस समय बता देते तो आप उत्तर बता देते, जो वहां का सबसे बड़ा पेड्डा मतलब बड़ा, पेड्डा का मतलब बड़ा होता है, पाडुंगा का मतलब उत्सव होता है। ये आंध्र प्रदेश में पेड्डा पाडुंगा के रूप में मनाया जाने वाला पर्व है मकर संक्रांति। ये मकर संक्रांति है। अरे यार, ठीक है। कर्नाटक का हम्पी, केरल का ओणम, तमिलनाडु का जल्लीकट्टू, हाँ क्या बोली, पोंगल केरल का। ये है, देखिए ये एक अच्छा प्रश्न पूछा। ये प्रश्न पूछ रहा है, देश का कार्डी डका बाबू बलि पूर्वजों को खुश करने के लिए एक हिंदू अनुष्ठान है। बाबू बलि पूर्वजों को खुश करने का हिंदू अनुष्ठान है। इसी क्वेश्चन को आगे भी पूछा है और दूसरे तरीके से पूछा है। कहां मनाया जाता है? देखिए, एक महीना है, एक मलयाली महीने का नाम है। अब उत्तर बता दो, केरल। मलयालम भाषा कहाँ बोली जाती है? केरल में। तो वहां महीने का नाम है और इसमें अमावस्या के दिन, अमावस्या महीना याद नहीं, शायद ज्येष्ठ की अमावस्या होती है, उस दिन बलि चढ़ाकर अपने पूर्वजों के सम्मान के लिए दिया जाता है एक हिंदू अनुष्ठान। यह केरल राज्य में मनाया जाने वाला है। गोवा का एक पर्व बनाइए, मेघालय का एक पर्व बताइए और महाराष्ट्र का दो ठो पर्व बताइए।
जब आप पढ़ेंगे तो इसी तरह से आप चलते चलिए कि जितने ऑप्शन दिए गए हैं उस ऑप्शन के दो दो तीन पर्व को फिर से आप रिपीट करते चलिए, रिपीट करते चलिए, रिपीट करते चलिए, आपको मुंह जबानी याद हो जाएगी कि किस राज्य में कौन सा पर्व मनाया जाता है। और एक बार याद हो गया तो आपके क्लाउड ड्राइव में सेट हो गया है, जहां ऑप्शन देखेंगे आपको मिल जाएगा। ये प्रयास आपके क्वेश्चन बनाने का होना चाहिए और अभी से आप क्वेश्चन बनाना शुरू कर दीजिए, अभी से आप क्वेश्चन बनाना शुरू कर दीजिए। और यहां पर देखिए, इसका तो उत्तर हम जिससे पूछेंगे वही देगा, है ना, अभी हल्ला नहीं करेगा, जिससे पूछेंगे वही देगा जी। चलो बाबू, आपका नाम क्या है? सबसे पीछे, हाँ आकाश, बताओ यार। ये प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा फसल उत्सव मुख्य रूप से पश्चिम उड़ीसा के लोगों द्वारा मनाया जाता है? ऑप्शन आपको बता दे रहे हैं, नहीं दिखाई दे रहा है। अब ये चार में से बताइए कि कौन सा ऐसा उत्सव है जो फसल के अवसर पर उड़ीसा राज्य में मनाया जाता है? नुआ खाई, अभी बताए थे, नए फसल को खाने का उत्सव नुआ खाई। हाँ, नुआ खाई, इसका उत्तर क्या होगा? अब ये बांग्ला कहाँ था, ओणम कहाँ है और गुड़ी पड़वा कहाँ है? बांग्ला हमने अंडरलाइन करके दो बार बताया बांग्ला को, क्योंकि आगे मिलेगा इसलिए नहीं बताएंगे अभी हम। एक ही क्वेश्चन को कई तरह से रिपीट किया गया है। हाँ, गुड़ी पड़वा कहाँ का? हाँ, नहीं बताए हैं? अरे अभी उत्तर बताए हैं थोड़ा देर पहले, अभी थोड़ा देर पहले गुड़ी पड़वा कहाँ का नौ वर्ष है? महाराष्ट्र का नौ वर्ष को क्या नाम दिए थे? गुड़ी पड़वा। ओणम कहाँ का है? फसलों का वर्ष है। और ये नया साल का, अब बांग्ला में भी नहीं बता रहे चूंकि आगे फिर पूछेंगे अभी हम, ठीक है। और उसको हम गोल घेरा करके उस राज्य का नाम के सामने बताए हैं आपको, ठीक है। अब लीजिए, अब ये भी जिससे पूछेंगे वही बताएगा, ठीक है।
देखिए एसएससी एसएससी जीडी में ये 16 जनवरी को थर्ड शिफ्ट में पूछा गया, ठीक है। अब जिससे पूछे वही बताएगा जी। आकाश तो धरातल पर आ गया, ठीक है। चलो बाबू, बादल, क्या नाम है आपका? पीछे, हाँ नहीं आपका नहीं बाबू, आपका नहीं, आपके पीछे। नाम क्या है आपका? सीमांत। ये देखिए, हम्पी महोत्सव हर साल निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। कर्नाटक। क्या जी आप बताओ। हाँ, कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है अब ये बताइए आप। हर साल 27 से 29 जनवरी को, 27 से 29 जनवरी को विजयनगर साम्राज्य की इस राजधानी के निर्माण पर हम्पी महोत्सव मनाया जाता है। यह हम्पी जो है यह अपने कला के लिए जाना जाता है और इस कला के लिए इस क्षेत्र को हम लोगों ने अपने यूनेस्को के धरोहर सूची में इसका नाम गया हुआ है। यूनेस्को यूएनओ का एक बड़ी संस्कृति का और शिक्षा का केंद्र है, जो अलग-अलग धरोहरों को, जो हमारी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के धरोहर हैं, उनको सुरक्षित रखने का काम करता है, उसके ये में गया। और 1565 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी और ये प्रतिवर्ष 27 से 29 जनवरी को इसका आयोजन किया जाता है, ठीक है। और दो क्वेश्चन पर जाके रोक लगेंगे हम, ठीक है। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है यार, जिसको मिला होगा बोला अरे बड़ी खुशी हुआ होगा, ठीक है ना, और सोचा होगा कि हम तो सही सही मार के आ गए हैं, ठीक है। 16 तारीख को चौथा शिफ्ट में, हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है ना। तो कुछ सेक्टर ऐसे हैं जहां पर बच्चे मेहनत कर देना तो सीधे रिजल्ट निकल जाएगा, सीधे रिजल्ट निकल जाएगा। और जीएस में 20 में से कम से कम 18 क्वेश्चन सही करके आएगा, है ना। नहीं होगा। आपसे क्या पूछेगा अभी करंट अफेयर्स, इसमें से एक क्वेश्चन पूछेंगे, कितने राज्यों में चुनाव हुए जी, कितने राज्यों में चुनाव हुए अभी, तो कैसी तैयारी चल रही है? आप फरवरी में एग्जाम देंगे और अभी आपके ये पॉलिटिकल पॉलिटिकल साइंस या पॉलिटी का सबसे प्रमुख चर्चित विषय है। कितने राज्यों में चुनाव हुआ वो नहीं बता है?
नहीं। तो करंट अफेयर्स तो हमने बताया ही नहीं आप लोगों को। करंट अफेयर्स आपका एक ऐसा विषय है जहाँ से जीएस में पाँच क्वेश्चन रहेंगे। पाँच क्वेश्चन रहेंगे। आप पाँच से आठ से दस क्वेश्चन मान के चलिए कि आपका विविध ज्ञान से स्टेटिक जीएस रहेगा। और बाकी जो पाँच क्वेश्चन या चार क्वेश्चन बचेगा, वह हिस्ट्री का मूल चीज़ को दिखाएगा, ज्योग्राफी का मूल चीज़ को दिखाएगा, ये मूल चीज़ को दिखाएगा। आपसे अंदर नहीं जाकर पूछेगा कि अकबर का पहला युद्ध किसके खिलाफ लड़ा गया था, ये नहीं पूछेगा आपसे। आपसे क्या पूछेगा कि अकबर किस किस वंश का शासक था? मौर्य वंश का, चेर वंश का, चोल वंश का, दिल्ली सल्तनत का। दिल्ली सल्तनत हमको पता है। हा? तो यानी आपका लेवल वो जानता है कि आप कितना पानी में है। मौर्य वंश का और एक महान आदमी है। हमने मुगल वंश तो बोला ही नहीं था। ठीक है। ये पता चल जाता है कि आपका लेवल कितना दूर है है ना? तो वो ऐसा ही प्रश्न पूछेंगे, ऐसा नहीं कि बहुत इतिहास अंदर से चीज़ को पढ़ना है आपको, एकदम सतह का चीज़ पढ़ना है। और इसको जल्दी खत्म करके वहाँ पहुँचेंगे हम। समय मिला तो मैं ज़रूर बताऊँगा, इतिहास भी बता दूँगा, भूगोल भी बता दूँगा, जो आपके करीब होगा, आपके काबिल, आपके लायक होगा। अब किससे पूछे, लड़कियों की बारी है है ना? नहीं पूछे। तुमको दर्द क्या हो रहा है यार? बहुत सहानुभूति है। तो लड़कों से ही पूछते हैं। खुश है मतलब लड़कों से पूछिए, है ना? चलो बेटी आप बताओगी, क्या नाम लिखती है आप? नहीं, आप हाँ आपसे मैं पूछ रहा हूँ, क्या नाम लिखती है? तो आगे अब बताइए, मकर संक्रांति उत्तरायण की शुरुआत का प्रतीक है, यह डैश तारीख को मनाई जाती है। पंद्रह फरवरी, सोलह मार्च, बीस जनवरी, चौदह जनवरी। इसको तो कोई भी जवाब दे देता है ना। चौदह जनवरी को, ठीक है। अब और लास्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा हूँ मैं, यहाँ अब लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद बाकी प्रश्न जितने हैं, यानी इसके बाद आपके पास लगभग चालीस क्वेश्चन जाएँगे, इसमें चालीस क्वेश्चन जाएँगे आपके पास, ठीक है। और उस चालीस क्वेश्चन को आपको बनाना है।
ऐसे तो उत्तर बन जाएगा। हाँ, और आप ये नहीं जानते तो नहीं बनता, कंफ्यूजन रहता। ये नहीं जानते तो कंफ्यूजन होता। हाँ हाँ, महोत्सव से मतलब नहीं है बाबू। और यहाँ पर लिखते हैं हम पुरी महोत्सव, तब यहाँ पर जगन्नाथ महोत्सव लिख देते तो, तो और कठिन हो जाता है ऑप्शन चुनना। देखिए, गंगा धरातल पर कहाँ आ रही है? उत्तर प्रदेश में। भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ, ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई? ताजमहल कहाँ है? तो ये सारा महोत्सव कहाँ हो रहा है? क्या बोल रहा है? उत्तर प्रदेश में नहीं मनाया जाता है। नुआखाई कहाँ है? उड़ीसा। तब हो गया। अब ये आपको मैं भेज दे रहा हूं, मैंने मैं भेज देगा अरुण आते साथ ग्रुप में। बाकी जितने क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये जितने क्वेश्चंस आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सभी क्वेश्चन आप सॉल्व करके हमको, जो नहीं सॉल्व होगा तब पूछिएगा हमसे। क्वेश्चन बड़ा होके ही जाएगा वो, उसमें फिर यहाँ, यहाँ तो हमको बड़ा कर क्वेश्चन, वहाँ आपका स्क्रीन कितना बड़ा है, है ना, क्वेश्चन वहाँ बड़ा होके ही जाएगा, ठीक है। हाँ छोटा रहता है क्या? तुम करने से दिखाई देता है ना? हाँ, जैसे आपको अंदर जाइएगा तो ये क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? अरे यार, अगस्त महीना। अब हिंदी पूछता तो, अब यहां पर हिंदी पूछता तो हिंदी, हिंदी का महीना बताइए, हिंदी का महीना बताइए। अभी बताया कि सावन पूर्णिमा को, पूर्णिमा को, पूर्णिमा को रक्षाबंधन मनाया जाता है। तो सावन का पूर्णिमा महीना जो होता है वो रक्षाबंधन का होता है। तो सावन का महीना होता है, हिंदी में होता तो, है ना, सावन का महीना होता है। ऐसे ही पूरा का उत्सव का क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है। अब इसके बाद ये हम सेव करके भेज दे रहे हैं, export PDF, cloud drive, success, यहाँ GD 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 GS. ये आपका क्वेश्चन जो बन रहा है, क्वेश्चन जो जाएगा, ये नाम होगा फेस्टिवल्स क्वेश्चंस।